अस्सलाम वालेकुम welcome back my YouTube channel cooking with Shazia. I hope के आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और बहुत खुश होंगे। आज रमज़ान का सातवां रोज़ा है और आज मैं बना रही हूँ आप लोगों के लिए बहुत ही स्पेशल karahi की रेसिपी। तो रमज़ान में दिल करता है कि बहुत ही अच्छी अच्छी स्पेशल किस्म की चीज़ें हों और मैं जितनी भी ज़्यादा रेसिपी हैं वो ट्राई करती हूँ रमज़ान में। मेरी कोशिश होती है कि आप लोग भी अच्छे से अच्छा बनाएं और मेरी इस रेसिपी को फॉलो करें। आज मैं बना रही हूँ बट beef karahi, बहुत ही मज़ेदार टेस्टी रेसिपी है। स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल पर नए आने वाले जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में दिए गए बेल आइकन को ऑल पे सेट कर दें ताकि आपको मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने को मिले। तो टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, जल्दी से बढ़ते हैं अपनी आज की रेसिपी की तरफ।
karahi बनाने के लिए हमने गोश्त लिया है एक किलो और उसके लिए तीन टमाटर लिए हैं, आठ दस हरी मिर्चें ली हैं, दो medium sized के प्याज लिए हैं, लहसुन अदरक का पेस्ट लिया और ये जो स्पाइस मैं डालूँगी वो आपके सामने। Oil डालेंगे इसमें 1 कप। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले कुकर में गोश्त डालेंगे। ये बीफ का गोश्त है और मछली वाला गोश्त है, इसको थोड़ा टाइम लगता है गलने में, इसलिए मैं इसको कुकर में डालूँगी। प्याज डाल दिए हैं, साथ में थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी मिर्च और थोड़ी सी हल्दी डाल के तो इसमें थोड़ा सा हम Oil डालेंगे ताकि ये नीचे नहीं लगे। थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे, ज़ीरा है इसमें, काली मिर्च है और साथ में लहसुन है। लहसुन जो है हम पिसा भी डाल सकते हैं और साबुत भी डाल सकते हैं। तो अब हम इसको प्रेशर लगा देते हैं, 15 से 20 मिनट के लिए इसको चलाएंगे। उसके बाद इसको खोल के चेक करेंगे। तो Oil जो है हमेशा से बिल्कुल ताज़ा और फ्रेश Oil यूज़ करना चाहिए। पकौड़े वाला Oil जो है वो सालन में नहीं डालना चाहिए क्योंकि वो बहुत ज़्यादा पका होता है तो वो अच्छा नहीं होता, वो हमारी सेहत के लिए भी अच्छा नहीं होता। तो अब ये देखें जी, ये गल चुका है गोश्त, तकरीबन गोश्त गल चुका है। थोड़ा सा इसको सख्त ही रहना चाहिए ताकि वो भुनेगा तो भुनाई के दौरान भी गोश्त गल जाता है। तो अब जल्दी से हम टमाटर जो है उसको चॉप कर लेते हैं। तीन मैंने टमाटर लिए हैं। karahi में आपको पता है ना कि टमाटर बहुत अच्छे लगते हैं, तो इनका खट्टा खट्टा सा जो टेस्ट होता है उसके साथ karahi का टेस्ट ही और हो जाता है। वैसे हम गोश्त बनाएं तो उसका टेस्ट और होता है, लेकिन karahi का टेस्ट बहुत ही आउट क्लास होता है। और रमज़ान में तो स्पेशली ये karahi हो गई, खुश्क सब्ज़ी हो गई, शोरबे वाला सालन हो गया, इस तरह की चीज़ें बहुत मज़े की लगती हैं। मेरे घर वाले जो स्पेशली आलू अंडे का सालन, आलू के पराठे और सब्ज़ी वगैरह कम खाते हैं और गोश्त और इस तरह की चीज़ें वो ज़्यादा खाते हैं। तो अब देखें जिसका पानी ड्राई हो चुका है, अब हम इसको निकाल लेते हैं karahi में। तो karahi में हम आधा कप Oil डाल लेंगे। आधा कप मैंने इसमें Oil डाला है और फिर इसके अंदर सारा गोश्त जो है वो डाल लेंगे और इसको भूनेंगे karahi के अंदर। टमाटर डालेंगे इसमें और इसको अच्छा सा फ्राई करेंगे।
और बहुत ही मज़ेदार सा टेस्टी सा हमारा सालन जो है वो रेडी होगा कढ़ाई का। तो अब इसको हम स्लो आंच पे वो करेंगे, फ्राई करेंगे। अब गोश्त हमारे अच्छा सा फ्राई हो रहा है, तब तक हम मिर्चें जो हैं वो भी चॉप कर लेते हैं, वो भी इसके अंदर डालेंगे। थोड़ी सी इसके अंदर डाल देंगे, बाकी की जो होंगी वो हम ऊपर गार्निश के लिए रखेंगे। तो बहुत ही मज़ेदार सा टेस्टी सा सालन हमारा रेडी हो रहा है। ये छोटी सी रेसिपी है, आप लोग इसको ज़रूर फॉलो कीजिएगा। और इसी तरह से, इसी तरीके से अगर आप बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी मज़ेदार सालन आपका बनेगा। तो अब इसमें मैंने मिर्चें डाल दी हैं और अब डाल देंगे हम सूखा धनिया पिसा हुआ एक चम्मच। और उसके बाद ये जो मिर्ची मैंने गार्निशिंग के लिए रखी थी वो डाल देते हैं, क्योंकि अब कढ़ाई तो रेडी हो चुकी है, गोश्त गला हुआ था। अब धनिया डाल देंगे, धनिया से गार्निश करेंगे इसको। और ख़ूबसूरत सी गर्मा गर्म कढ़ाई हमारी रेडी हो चुकी है। थोड़ा सा पिसा हुआ मसाला डाल देंगे खुशबू के लिए, उसके साथ खुशबू बहुत अच्छी आती है सालन की। तो अब निकाल लेते हैं हम इसको डिश में, डोंगे के अंदर मैं निकाल लूँगी इसको। बहुत ही टेस्टी, मज़ेदार और कलरफुल सी हमारी कढ़ाई रेडी हुई है। butt karahi है ये, बटों की खुराक है, तो आप लोग भी ज़रूर बनाइएगा। इसको आप नान के साथ ले सकते हैं, चावल के साथ ले सकते हैं और तंदूरी पराठे के साथ और घर की खुश्क रोटी के साथ। बहुत ही मज़ेदार सालन है, आप अफ्तारी में बनाएं और मुझे दुआएं दें कि इतना अच्छा सालन की, इतने अच्छे सालन की मैंने आपको रेसिपी दी है। इसको चेक कर लेते हैं, गोश्त माशाल्लाह से बहुत अच्छा गला हुआ है। तो आप लोग इसको ज़रूर बनाएंगे और इन्जॉय करेंगे। इसके अंदर मैंने लेमन का रस भी डाला था, एक लेमन का रस डाल दें ताकि वो और इसका टेस्ट अच्छा आ जाए। तो बहुत ही मज़ेदार सा टेस्टी सा गोश्त गला हुआ है, बोंग का गोश्त है, मज़ेदार सा सालन बना है।
उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करें Cooking With Shazia। Recipe से रिलेटेड आपको कुछ भी पूछना हो तो आप मुझे कमेंट्स कर सकती हैं, इंशाल्लाह मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूँगी। Thank you so much for watching. अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।